हर एक के मन में रहता है कि कोई विरासत छोड़ के जाए। भाइयों बहनों, मोदी एक ऐसा इंसान है जिसे अपनी कोई विरासत नहीं है। मेरे लिए तो आप ही मेरी विरासत है।
2025 में भारतीय राजनीति में बड़ा बदलाव, ना योगी होंगे ना ही शाह होंगे। कौन सा नया चेहरा मोदी का वारिस बनेगा? तख्त पर दिखेगी संघ की ताकत। देखें सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार। ना योगी और ना शाह, कौन संभालेगा PM Modi की राजगद्दी? Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता राणा और मेरे साथ आचार्य राकेश चतुर्वेदी जी। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
नमस्कार दर्शकों, सादर वंदन। नमस्कार कविता जी, आपको धन्यवाद।
आचार्य राकेश चतुर्वेदी जी ने ही चुनाव से ठीक पहले इस बात की भविष्यवाणी कर दी थी कि 400 प्लस का आंकड़ा भाजपा नहीं छू पाएगी और इसी के साथ साथ वो ये भी बता चुके थे कि सत्ता में मोदी जी की ही सरकार बनेगी, लेकिन भाजपा बहुमत नहीं बना पाएगी अपना अपने दम पर। और इसी के साथ आगे की भविष्यवाणी भी कर चुके हैं कि PM Modi अपने ये जो तीसरा जो उनका कार्यकाल है 5 सालों का, इसे पूर्ण नहीं कर पाएंगे। अब देखिए, राजनीतिक गलियारे में चर्चा इस बात की है कि अगर मोदी अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाएंगे तो मोदी के बाद कौन? एक तरफ है देश के गृह मंत्री अमित शाह और दूसरी तरफ है यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जो इस वक्त प्रधानमंत्री की रेस में सबसे आगे नजर आ रहे नए चेहरे, दो चेहरे हैं। लेकिन इन सब के बीच क्या कोई नया चेहरा एंट्री मारेगा? क्या किसी नए चेहरे को देश की सत्ता पर देश के 135 करोड़ भारतीय देखेंगे? और इसकी संभावना कितनी है ज्योतिष दृष्टि से? आइए इसी पर हम बात करते हैं और आचार्य राकेश चतुर्वेदी जी के विचार जानते हैं, व्यक्तिगत विचार, उनकी व्यक्तिगत गणना क्या कहती है इसी को लेकर बताएं।
जी देखिए, बिल्कुल सही कहा कविता जी, और मैं शुरू से इस बात को कह रहा था कि तीसरी सरकार बनने में बीजेपी के लिए कोई दिक्कत नहीं है और मोदी के प्रभाव में अब कमी आएगी।
हम्म।
और प्रभाव की कमी इस तरीके से दिखी है आपको कि जिन जिन राज्यों में इनका प्रभाव सबसे ज़्यादा था, या कह लीजिए कि जिन राज्यों में एकदम से बीजेपी समाप्त थी और सिर्फ मोदी के नाम पर वहाँ बीजेपी का अस्तित्व बना था, उन राज्यों पर ही ये सिमट के रह गई।
जी।
इसी वाणी से, इसी भविष्यवाणी को आगे बढ़ाते हुए आपके प्रश्न का भी जवाब देता हूं। मुझे लगता है कि जब 2025 में शनि परिवर्तित होंगे, यानी कि मीन राशि में जाएंगे कुंभ से निकल करके, तो एक बार फिर से राजनीतिक गलियारों में बहुत बड़ी हलचल होगी।
जी।
जैसा कि अभी वक्री होने पर आप लोगों ने देखा था कि केंद्र और राज्य सरकारों के बीच एक बड़ा द्वंद्व था।
हम्म।
कहते हैं कि उत्तर प्रदेश की राजनीति ही केंद्र की राजनीति का निर्धारण करती है और उत्तर प्रदेश में ही खलबली मचने से देखा आपने कि केंद्र तक हिल गया था और शीर्ष नेताओं को आ आकर के जवाबदेही देना पड़ गया दिल्ली आकर के, और दिल्ली के भी शीर्ष गद्दी पर बैठे नेताओं को सफाई देनी पड़ गई कि पार्टी जो है एकजुट है, कार्यकर्ता एकजुट हैं।
जी। दिल्ली आकर। हम्म। हम्म। जी।
और दूसरा एक बहुत बड़ी बात मैं बोलूँगा कि मैंने आपको कहा था आपके रिजल्ट वाले दिन भी आपके साथ वीडियो में कि अभी भी कुछ बीजेपी के नेताओं के अंदर अहम की भावना है, चाहे वह बार-बार गद्दी मिल जाना या कुछ जगहों पर मैं कहूँगा एक दो विशेष करके राजगद्दी से जुड़े हुए, राजकार्यों से जुड़े हुए विभागों को छोड़ करके बाकी लोग, बाकी लोग जो है बिना कर्म प्रधानता के फिर से गद्दी पा गए हैं।
जी।
ऐसी अवस्था में अहम आना सुनिश्चित है। उसी का एक उदाहरण देखने को मिला कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी के संगठन को बड़ा बताया गया, सरकार को ही छोटा बता दिया गया, जबकि राजधर्म कहता है कि सरकार सर्वोपरि है, राजगद्दी ही सर्वोपरि है, राजधर्म ही सर्वोपरि है।
हम्म। जी।
ऐसी स्थितियों में अगर राज विरोधी कोई निर्णय है और पार्टी हितैषी है तो पार्टी का ध्यान ना करके राजधर्म का निर्वहन किया जाए। लेकिन भारत में बैठे शीर्ष नेताओं ने उसको उलटफेर कर दिया, खुल करके बयान दिया गया कि राज गद्दी या राज शासन जो है या सरकार जो है वो बड़ी नहीं है, संगठन सबसे बड़ा है, यानी कि पार्टी और पार्टी की विचारधाराएं बड़ी हैं।
जी। हम्म।
तो ये बहुत बड़ी, और मुझे लगता है कि भारतवर्ष की जनता के लिए बड़ा दुखद है, क्योंकि जनता किसी पार्टी के विचार को नहीं, भारतवर्ष या राष्ट्र निर्माण, धर्म निर्माण को उसने वोट दिया है।
हम्म। जी।
तो ऐसी अवस्था में हो सकता है कि पार्टी की नीयत या पार्टी की नीतियां बदल सकती हैं, लेकिन राजधर्म कभी भी नहीं बदलता। राजधर्म का सबसे पहला धर्म है जनता की सुरक्षा, जनता का विकास और राष्ट्र की सुरक्षा। तो ऐसी अवस्था में अगर राजधर्म के साथ ही खिलवाड़ हो रहा है तो इसका अभिप्राय अहंकार है।
जी।
दूसरी चीज कि अब सवाल उठता है कि जब परिवर्तन या एक कह रहे हैं कि हलचल मचेगी 2025 गोचर के बाद, तो ऐसी स्थितियों में एकदम से जो सबसे पहला अभी वर्तमान स्थिति में देखिए दो चीजें होती हैं कविता जी ज्योतिष में, जो दर्शक कई बार कमेंट करते हैं कि नहीं आप इस चीज को नहीं बोले या इस चीज को नहीं।
हम्म।
कुछ हद तक जो डाटा चेंज होता है, जो गणनाएँ चेंज होती हैं, मैं बार बार कह चुका हूँ कि मुझे एग्जैक्ट तिथि दे दीजिए, एग्जैक्ट टाइम दे दीजिए कि इस दिन इस दिन ये इस समय तक ही वोटिंग होगी और इस समय तक ही काउंटिंग पूरी हो जाएगी, तो ना मैं सौ प्रतिशत दावा कर दूं तो बात क्या है।
हम्म।
लेकिन जब फ्लक्चुएशन होता है समय में तो वह गणनाएं इधर उधर होती हैं।
जी।
दूसरी चीज़ कि इस विषय में जो है वह महत्वपूर्ण स्थान रखता है कि हलचल का होना, और दूसरी चीज उस समय वर्तमान में गोचर स्थिति क्या रहेगी, क्योंकि बहुत सारी ग्रहीय स्थितियां संयोग जो हैं उस समय बदलते हैं, नक्षत्रीय परिवर्तन होते हैं, तो कुछ हद तक चीजें आगे पीछे होती हैं।
हम्म।
लेकिन सौ प्रतिशत लिख लीजिए कि अभी के हिसाब से जो सबसे पहला जो गद्दी का दावेदार है वह योगी आदित्यनाथ जी हैं।
जी।
इस जगह पर एक चीज का मैं एकदम से खुल करके बोलूंगा कि मुझे अमित शाह जी की कुंडली में कहीं भी प्रधानमंत्री पद या प्रधानमंत्री की गद्दी का सुख दूर दूर तक नहीं दिखाई देता है।
हम्म।
और यह मैं चैलेंज के साथ कहता हूं, मेरे ज्योतिष विधा का जितना माँ बगलामुखी ने मुझे ज्ञान दिया हुआ है, मैं उसका पूर्णतया साक्ष्य मान करके अपनी गणना का, अपनी विद्या का साक्ष्य रख करके ये कहता हूं कि इनकी दावेदारी को मैं उसी तरीके से शून्य मानता हूं जैसे कुछ लोग ममता बनर्जी की भी कई बार कुंडलियों को लेकर बेवजह सिर्फ वाहवाही लूटने के लिए, व्यू लूटने के लिए कह देते हैं प्रधानमंत्री की दावेदार हैं।
जी। हम्म।
ग्रह बड़े बलवान हैं, ग्रह से बलवान कोई भी मनुष्य नहीं है।
बिल्कुल। अ, हमेशा ये देखा गया है कि जब जब भाजपा यानी कि पार्टी जब कमज़ोर हुई है तो एक मजबूत भूमिका संघ की, आरएसएस की हमेशा देखने को मिली है पार्टी के अंदर।
जी। जी। जी।
आप तो बता चुके हैं कि वो चेहरा योगी आदित्यनाथ का है, लेकिन एक पक्ष, एक धड़ या कुछ लोग ऐसे हैं जो एक नए चेहरे की तलाश में भी हैं।
जी।
क्या ऐसी संभावना है कि संघ की तरफ से कोई नया चेहरा एंट्री मार सकता है?
एकदम संभावना है। यह यह हमें भी ग्रहीय दृष्टिकोण से, क्योंकि संघ जो है वह केतु प्रधान है, केतु धर्म ध्वजा का रक्षक है, केतु गुप्तता का कारक है।
हम्म। हम्म।
और अगर आप देखें तो जो भुगतान किया है बीजेपी ने, या कह लीजिए जो बीजेपी पतन की तरफ गई है, मैं पतन बार बार इसलिए बोलता हूं कि अपने जो धार्मिक लक्ष्य था, ठीक है, चाहे किसी भी स्थिति परिस्थिति में उन्होंने राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा करवाई, तो ऐसी स्थितियों में एक बड़ा लक्ष्य पूर्ण होते हुए भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर का यह विषय था, लेकिन फिर भी उसके आसपास, या कह लीजिए अब लोग कह रहे थे कि अयोध्या वासियों को गाली दीजिए, लेकिन मैं बार बार कहता हूं कविता जी, एक थोड़ा सा आपके प्रश्न से हटकर भी मैं बोल रहा हूं, क्योंकि ये जरूरत इसलिए आन पड़ी कि एक समय में अयोध्या वासियों को गाली दिया गया कि उन्होंने कीमत धर्म की नहीं समझी या धर्म ध्वजा के लिए लड़ाई लड़ने वालों की कीमत नहीं समझी।
जी।
दूसरी बात, उपचुनाव में जब उत्तराखंड देवभूमि से शिव स्थल, शिव प्रधान स्थल, जिसके शिव स्वयं, शिव के स्वयं मोदी जी इतने बड़े उपासक हैं, और वहां से जब बीजेपी का पत्ता कट गया, तो क्या आप वहां भी लोगों को अब गाली देंगे? मैं बार बार कहता हूं, जहां राम का उचित सम्मान नहीं वहाँ शिव नहीं बसेंगे, और जहाँ शिव का उचित सम्मान नहीं वहाँ राम नहीं बसेंगे। तो दोनों चीज़ों का अगर उचित सम्मान करके, मान करके बीजेपी अगर आगे बढ़ी होती तो शायद यह स्थिति नहीं आती। और दूसरी चीज़, आरएसएस का हमने कहा कि केतु प्रधान है, इसीलिए वह धर्म ध्वजा का गुप्त रूप से पीछे रह के, के लड़ाई लड़ता है।
हम्म।
आप हमेशा देखी होंगी कि कभी भी आगे नहीं आया है, चाहे वह बाबरी मस्जिद विध्वंस केस हो, उसमें भी उन्होंने अन्य संगठनों को आगे किया आक्रामक रूप से और खुद पीछे से सपोर्ट करके वह खड़े रहे।
फ्रंट में नहीं आते जी। जी।
तो ऐसी स्थितियों में 100%, क्योंकि पता है संघ को कि एक समय आने पर योगी का विरोध होगा संगठन में और पूर्णतया विरोध होगा, क्योंकि योगी का जो स्वभाव है वह कट्टरता का है, वह एकदम दृढ़ निश्चय का है, वह मोदी की तरह कूटनीतिज्ञ नहीं है।
जी।
समय पड़ने पर देशद्रोहियों को जगह नहीं देने वाले हैं। और मुझे लगता है कि अगर केंद्र में योगी बैठ गए तो आज अन्य पार्टियों से आए हुए कितने नेताओं की छुट्टी हो जाएगी जो मंत्री पद ले लेकर के और जीवन भर सनातन के विरुद्ध कार्य करके अपने आप को आज सबसे बड़े राजनेता मानते हैं। चाहे उत्तर प्रदेश के नेताओं की बात कर लीजिए या पूर्वोत्तर में बैठे नेताओं की जो आज अपने आप को बड़े आक्रामक रूप से धर्म ध्वजा को लेकर बोलते हैं, तो मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन उन सब का चरित्र खुल जाएगा। तो इस डर से जो है बीजेपी में योगी जी का विरोध होगा और विरोध होने की स्थिति में 100% वहां पर आरएसएस अपने एक अज्ञात चेहरे को जो उसी स्तर पर होगा, उसकी छवि उसी स्तर की होगी, बस उसको लोग प्रत्यक्ष जान नहीं रहोगे, उसकी भी बराबर तैयारी करके बैठा हुआ है।
जी। हम्म। चलिए, आपको क्या लगता है मोदी जी का वारिस आखिरकार कौन? कमेंट करके बताएगा ज़रूर। और मुझे और आचार्य राकेश चतुर्वेदी जी को दोनों को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
नमस्कार।